यूनेस्को के एक रिपोर्ट के हिसाब से लॉकडाउन होने के कारण लगभग एक सौ पैंसठ देशों के डेढ़ बिलियन विद्यार्थियों की पढ़ाई पर असर हो रहा है। स्कूल और कॉलेजों के पास अपनी पढ़ाई का माध्यम ऑनलाइन करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं बचा है। उन्हें अपनी पढ़ाई का मोड ऑफलाइन से ऑनलाइन करना पड़ रहा है। जब ऑफलाइन पढ़ाई होती थी तब studens के एकेडमिक डेवलपमेंट के अलावा पर्सनैलिटी और स्किल डेवलपमेंट भी होती थी। वो अपने फ्यूचर में आने वाले हर सिचुएशन के लिए तैयार होते थे, क्योंकि वहाँ उनके टीचर की नज़र उन पर हमेशा रहती थी। वहाँ उनकी गलतियों पर ध्यान देने के लिए और उन्हें सुधारने के लिए उनके teachers मौजूद रहते थे। ऑफलाइन education system में teachers के साथ फेस टू फेस इंटरेक्शन ज़्यादा अच्छे से हो पाता था। कई studens को ऑनलाइन education अपनाने में काफ़ी दिक्कत आ रही है। जो लोग रिमोट एरियाज़ में रहते हैं वहाँ नेटवर्क कनेक्टिविटी अच्छी ना होने के कारण उन्हें क्लास करने में काफ़ी दिक्कत आती है। बस studens ही नहीं, काफ़ी स्कूल और कॉलेज भी अभी इसके लिए पूरी तरह से तैयार नहीं हैं। ऑनलाइन पढ़ाई होने के कारण बच्चों को ज़्यादातर समय अपने फ़ोन और लैपटॉप की स्क्रीन पर देखकर बिताना पड़ता है। इसके कारण उनके आँखों में भी काफ़ी दिक्कत आ रही है। कई studens इसकी वजह से काफ़ी स्ट्रेस्ड भी हो रहे हैं। विद्यार्थियों को प्रमोट किया जा रहा है। इस समय हमारे पास बस यही एक ऑप्शन बच रहा है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म रिज़ल्ट में इसे देखा जाए तो ये उनके लिए ही बुरी बात है। ऐसा हो सकता है कि डिज़र्विंग studens जिन्होंने पूरी साल मेहनत की है वो अपने रिज़ल्ट से सेटिस्फाइड ना हो। बस सर्टिफिकेट के मार्क्स उनको उनके सपने पूरा करने में मदद नहीं करने वाले हैं, क्योंकि at the end practical knowledge ही सब कुछ होता है। हाल ही में आप सबने सुना होगा कि टेंथ के बच्चों को प्रमोट किया गया, ट्वेल्थ के बच्चों को प्रमोट किया गया और कई कॉलेज भी अपने बच्चों को प्रमोट कर रहे हैं। ये उनके तरफ से एक सही कदम है, लेकिन ये एक सही कदम भी हो सकता है और एक गलत कदम भी। सही कदम इसलिए क्योंकि उनकी परीक्षाओं की डेट दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। काफ़ी बच्चे स्ट्रेस में जा रहे थे, वो चाह कर भी कुछ और नहीं कर पा रहे थे। लेकिन गलत इसलिए है क्योंकि जो बच्चे अपनी पढ़ाई के लिए सीरियस नहीं हैं उनको एक गलत मैसेज मिल रहा है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें एक पुश की ज़रूरत होती है, लेकिन ऑनलाइन education होने के कारण और ऐसे प्रमोट हो जाने के कारण उन्हें ये पुश नहीं मिल पा रहा है, जिसके कारण उन्हें जैसा परफॉर्म करना चाहिए था वो वैसा नहीं कर पा रहे हैं। इस पैंडेमिक में पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए और ऑनलाइन education ने इसमें काफ़ी मदद की है, लेकिन अभी इसमें काफ़ी सुधार की ज़रूरत है। टीचर्स, गवर्नमेंट और सभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को इसमें मिलकर काम करना होगा, क्योंकि विद्यार्थियों का भविष्य उन पर ही निर्भर करता है और studens को तो अपना हंड्रेड परसेंट फुल एफर्ट देना ही होगा। अब पढ़ाई ऑनलाइन हो रही है तो क्या फ़ी भी ऑनलाइन education के हिसाब से ही लिया जा रहा है? बिल्कुल नहीं। और बदले में हमें क्या मिल रहा है? Quality of education in online mode, वो आप सभी को पता है कैसा है।
अब सारी फ़ी तो टीचर के सैलरी में जा नहीं रही। टीचर्स बच्चों को पढ़ाने के लिए अपना ही इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, studens अपनी पढ़ाई के लिए भी अपना ही इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, तो बाकी बचा हुआ पैसा जा कहाँ रहा है? तो क्या आप मुझसे अग्री करते हैं कि स्कूल और कॉलेजों को अपना कुछ पैसा ऑनलाइन पढ़ाई की सुधार में भी लगाना चाहिए?